तो दोस्तों, बचपन से ही हमें एक शब्द का महत्व सिखा दिया जाता है और वो शब्द है दान। दान का मतलब है देने की क्रिया। दान is an activity to give. तो आज जानेंगे organ donation या अंग दान के बारे में। Welcome you all on India's first YouTube channel on liver health and organ donation. मैं doctor Bipin Vibhute, liver and multi organ transplant surgeon, Pune. So दोस्तों, लास्ट ईयर ही हमने ऑर्गन डोनेशन में एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, जो सह्याद्री हॉस्पिटल Pune और रोटरी क्लब डिस्ट्रिक्ट 3131 के नाम से है। तो ऑर्गन डोनेशन मेरे बहुत ही दिल के करीब है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं आखिर दान का इतना महत्व क्यों है। क्योंकि दान मतलब देना, और देना हमारा स्वभाव है। लेकिन आज के समय पर जहां हमारी इच्छाओं की list खत्म नहीं होती, लेकिन इतना चाहने के बाद भी कुछ देकर या दान करके हमें बहुत अच्छा लगता है। किसी भी मौके पे, किसी भी समय पर हम देने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। जैसे ही हमें पता चलता है कि दुनिया के किसी भी कोने में कहीं पर भी फ्लड आया है या अर्थक्वेक हुआ है या कोई ट्रेजेडी हुई है, उन लोगों को जिन्हें हम जानते भी नहीं, हम देने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। सारा विश्व मिलकर वहां धन सामग्री भेजते हैं। अनजान लोगों के लिए भी हम देने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। हमारे आसपास किसी को भी खाना चाहिए, किसी को धन चाहिए, किसी को विद्या चाहिए, हम देने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, क्योंकि देना हमारा स्वभाव है। लेकिन एक ऐसा भी दान है जो हम जाने के बाद या मरने के बाद भी दे सकते हैं। ऐसी चीजों का दान जो हमारे किसी भी काम का नहीं, लेकिन किसी को वो जीवन दे सकता है, जिसे कहते हैं कि organ donation या अंगदान। एक जान जाने के बाद, उसमें से आत्मा निकल जाने के बाद परिवार वाले या तो उस शरीर को जला देते हैं या दफना देते हैं और ये चीज खत्म हो जाती है। लेकिन खत्म होने के पहले हमारे शरीर में कुछ ऐसे ऑर्गन्स हैं, कुछ ऐसे अंग हैं जो दान किए जा सकते हैं।
जैसे हमारी आंखें हैं, लीवर है, किडनी है, हार्ट है, इंटेस्टाइन है, स्किन है। क्या आपको पता है हमारे एक शरीर से नौ लोगों को दान किया जा सकता है? यानी organ donation from one body we can save up to nine lives. जरा सोचिए, जो चीज थोड़ी सी देर में खत्म हो जाएगी, जो चीज मिट्टी में मिल जाएगी या राख हो जाएगी, वो चीज के जाने के पहले अगर आप दान देते हो तो नौ लोगों को नहीं, बिल्कुल नौ परिवारों को आप जीवदान दे सकते हो। एक मिनट रुकिए और सोचिए कि आपके पास ऐसे कितने लोग हैं या कितने परिवार हैं जिनको ऑर्गन की जरूरत है। किसी की आंखें खराब हैं तो किसी का चेहरा एसिड अटैक से खराब हुआ है जिसको स्किन की जरूरत है। कितने ऐसे लोग हैं जो डायलिसिस पे हैं, ऐसे कितने सारे लोग हैं जो लिवर ट्रांसप्लांट का इंतजार कर रहे हैं क्योंकि उनको लिवर नहीं मिल रहा है। जरा सोचिए, जरूरत कितने को है और देने वाले कितने हैं, ये सोचने वाली बात है। आप जाने से पहले इंश्योरेंस करते हैं ताकि आपके जाने के बाद आपके परिवार को कोई तकलीफ न आए। आप अपना विल बनाते हैं ताकि आपके जाने के बाद आपका धन, प्रॉपर्टी आपके परिवार को बराबर से मिले। तो आप ये भी विल बनाएं कि आपके जाने के बाद, आत्मा शरीर से जाने के बाद आपके अंग, आपके ऑर्गन्स नौ लोगों को जीवदान दे। हम में से कुछ लोग ऐसे सोचते हैं कि अगर हम किसी को ऑर्गन दान देते हैं तो शायद हमारा शरीर खंडित हो जाएगा और शायद अगले जन्म में हमें एक अच्छा शरीर नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों, सोचने की बात यह है कि अध्यात्म ने, धर्म ने हमें सबको ये सिखाया है कि जब भी हम किसी चीज का दान देते हैं वो चीज कई गुना अच्छी या दुगनी हो जाती है। जब हम धन देते हैं तो धन की बरकत होती है। जब हम स्वास्थ्य देते हैं तो हमें अच्छा स्वास्थ्य मिलता है। किसी को सुख देने से हमारा सुख दुगना हो जाता है। तो अगर हम अंगदान या organ donation करेंगे तो अगले जन्म में हमारा शरीर खंडित कैसे होगा, ये हमें सोचना ही नहीं है। जरा सोचिए, अगर आपके परिवार में किसी को दिल की जरूरत है, कोई और कहीं और जिसे आप जानते भी नहीं है, जाते जाते आपके फैमिली मेंबर ने कहीं organ donation या अंग दान किया, तो सोचिए तो सोचिए आप उसे कितनी दुआएं देंगे। शायद हर पल हर सांस दुआ देंगे। तो वो आत्मा जो आगे जाती है और वो आपके साथ कितनी सारी दुआएं लेकर जाती है, और परिवार जो ऐसा बहादुरी वाला निर्णय लेता है उन्हें भी जीवन भर कितनी सारी दुआएं मिलती होगी। तो ये है organ donation या अंगदान का जादू। तो दोस्तों सोचेगा जरूर जाने के पहले, और ये नहीं सोचे कि हम क्या पता हम कब जाएं। जैसे हम इंश्योरेंस करते हैं, विल करते हैं, हम ये नहीं सोचते कि हम हमें कब जाना है। तो दोस्तों मैं जाते जाते मैं यही कहना चाहता हूं, तो कब करें नहीं, आज करें, अभी करें। Please pledge for organ donation. यदि आपके मन में organ donation के बारे में कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेश्चंस है, organ donation कैसे करना है, कहाँ करना है, किससे कांटेक्ट करना है, तो आप हमें कमेंट्स में जरूर लिखें। मैं और हमारी टीम आप तक पहुंचने की कोशिश जरूर करेंगे। धन्यवाद।